यूपीएससी में तो अभी भी यार 50 परसेंट सीटें सेकंड डिवीज़न वाले ले जाते हैं। बहुत मस्त Exam है, यहाँ कुछ कोई सर्टिफिकेट ही नहीं माँगता है। ना तुम्हारी जो है वो कहाँ से आए हो, किस भाषा में पढ़े हो, गाँव से हो, सेकेंड डिवीजनर, थर्ड डिवीजनर, कुछ भी हो यार। अभी देखो एक पोस्ट वायरल हो रही है, आईएएस ऑफिसर है, वो पता चला कि 48 परसेंट नंबर भी उनके जीवन भर नहीं रहे। तो बहुत से ऐसे ऑफिसर हैं जो आज बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनके बहुत अच्छे नंबर नहीं रहे। तो फिर Exam की रिक्वायरमेंट क्या है? Exam की रिक्वायरमेंट है कि जो बदलाव हो रहे हैं उसके हिसाब से आप अपने आप को बदल पा रहे हो कि नहीं। तो ये बहुत ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आप समझ जाएँगे कि मुझे ये चीजें पता थी, फिर भी मुझे कौन है जो पढ़ने से रोक रहा है, कौन है जो मेरा जो है दिमाग को भ्रमित करता है, क्यों मैं इतना टेंस हो जाता हूं, क्यों मैं अच्छा आंसर नहीं लिख पाता जबकि मेरे टीचर ने मुझे पढ़ाया है, तो उसके पीछे क्या-क्या कारण है, इसके बारे में आप यहां से बात करना शुरू कर देंगे। रेडी हैं आप? रेडी हैं? तो मैं आगे चलूं। मेरा मकसद आप समझ में आ गए। आज हम बात करेंगे कि क्यों होता नहीं है हमसे, जब सब कुछ पता है तो हम क्यों नहीं कर पा रहे। हमें पता है कि 10 घंटे पढ़ना चाहिए, क्यों नहीं पढ़ पा रहे। ठीक है, वो चीजें क्या है और उसके पीछे जो स्टडी मैकेनिज्म है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है। किताबें अवेलेबल है, कौन ऐसा स्टूडेंट जिसके पास किताब अवेलेबल नहीं है, मैगजीन अवेलेबल नहीं है, सिलेबस अवेलेबल, सब कुछ इंटरनेट के जमाने में। आज 20-30 साल पहले होते तो कह सकता था हाँ गाँव देहात का अंतर, आज सब कुछ अवेलेबल है। तो क्या चीज है जो नहीं है, और वो है कि इनके साथ अपना माइंड मैकेनिज्म कैसे लेकर चलना है। और आप समझ गए होंगे कि बहुत ही गहरी बात है आज की और बहुत ही महत्वपूर्ण जो है वो अपडेट्स हम लोग आज करने जा रहे हैं। अब हम बात करेंगे आज फेलियर क्यों होता है। अगर हमें ये चीजें पता है कि सिलेबस पढ़ लो, लेवल वन की बुक्स पढ़ लो, लेवल टू की बुक्स पढ़ लो, ऑप्शनल पढ़ लो, आंसर राइटिंग कर लो, एसे कर लो, सिलेक्शन हो जाएगा। ये बात सबको पता है। अगर ये बात सबको पता है तो होता क्यों नहीं है? अगर ये पता है कि ऐसे हो जाएगा, ठीक है, यही सही तरीका, इंटरनेट पे अवेलेबल है, हजारों वीडियो पड़ी है, तो होता क्यों नहीं है? मेरा क्वेश्चन है, होता क्यों नहीं है? सिलेक्शन हो क्यों नहीं रहा, पास क्यों नहीं हो रहे हो? आज मैं इसके बारे में बात करने जा रहा हूं कि वो फंडामेंटल्स जो इसके बियॉन्ड है। मेरे ख्याल से तुम समझ गए होगे कि मेरा आज का मकसद बहुत ही गहरा है और आपकी उस नब्ज को छूने जा रहा हूं कि सब कुछ पता है। बोलो किसको ये नहीं पता, सबको पता है। कितनी बार मैं इस पे बात कर चुका हूं, वीडियो बना चुका हूं, लेकिन आखिर सवाल है होता क्यों नहीं है? जब मुझे सब कुछ पता है कि ये बुक पढ़नी है, फलाना बुक पढ़नी है, हो क्यों नहीं रहा है? आज मैं उसके बारे में बात करने जा रहा हूं, छह स्टेप्स के बारे में बात करूंगा और मैं उम्मीद करूंगा कि अपनी डायरी में उन शब्दों को आप लिखेंगे, उसके बारे में आप एक विवेचना करेंगे कि आखिर जो मैं आज आपको छह स्टेप सिखाने जा रहा हूं उसके बारे में खुद पर काम करिए, राइट। उन सभी के लिए है टू टू थ्री इयर्स, जिनके पास लगता है वो चाहे कभी भी हो, 2024 देना हो, 2023 देना हो, 2026 देना हो, कुछ भी हो, जब उनको लगता है कि मेरे पास दो से तीन साल हैं तो मेरी तैयारी का सही आयाम क्या होना चाहिए। दोस्तों इस तरह की मैंने क्लासेस में आपको बताया था कि शुरुआत आप सिलेबस से कर सकते हैं, फिर उसके बाद लेवल वन की बुक्स पढ़ते हैं, लेवल वन की बुक्स पढ़ने के बाद जैसे मान लो एनसीईआरटी हो गया, फिर आप लेवल टू की बुक्स पढ़ते हैं, फिर ऑप्शनल करते हैं।
फिर आंसर राइटिंग की बात आती है आपकी, आंसर राइटिंग हो गया और इसके पश्चात आप जो है वो एस्से हो गया और अपनी जो है इंटरव्यू की प्रिपरेशन करते हैं आप और इसके साथ साथ आपकी तैयारी होती है। ये बहुत ही हॉलिस्टिक है और इस पर हम कई बार बात कर चुके हैं, कई लोगों ने इसके बारे में बात किया, राइट, कि मतलब आप पहले सिलेबस से शुरुआत करें, जैसे कि मेरा जो है सिलेबस का जो एनी टाइम लर्निंग ऐप है उसकी फ्री क्लासेस पड़ी हैं, उसको आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। लेवल वन, लेवल टू एनसीईआरटी की अभी क्लासेस चल रही हैं, एनसीईआरटी आंदोलन लेवल टू हो गया, ऑप्शनल हो गया, आंसर राइटिंग हो गया, एसए और तमाम तरह के इंटरव्यू की प्रिपरेशन, ये हम सब।